इकाई छे सुबह बाल दोस्तों आपने कई सारी कहानियां सुनी होगी आज हम एक ऐसा प्रसंग सुनेंगे जो आप सब को जीने का जज़बा देगा एक लड़की की हिम्मत कैसे अपनी विकलांता को हावी होने से बचाती है तो चलो सुनना है न? प्रसंग कथा सुबह सुबह रेश्मा ने देखा कि घर के सभी लोग सफाई में व्यस्त है कोई सामान जार रहा है तो कोई मकडी के जाले उतार रहा है रेश्मा ने सोचा जरूर आज कोई खास बात है मा, आज कोई खास बात है? सब इतनी सुबह उठकर घर की सफाई में जुटे हैं रेश्मा ने उत्सुक्ता से पूछा हाँ बेटिया रानी, त्योहार के दिन है भूल गई क्या? पहले से ही साफ सफाई हो जाए तो अच्छी तरह त्योहार का आनन्द ले पाएंगे मा ने प्यार से रेश्मा के गाल को सहलाते हुए कहा ओ, मैं तो एकदम भुलकड हो गई हूँ पर मा, आपने मुझे तो कोई काम सौपा ही नहीं मैं क्या करूँ, बताओ मा अच्छा, चलो, पहले नहाद हो कर तयार हो जाओ फिर बताओंगी, बहुत से काम है मैं भी आपकी मदद करना चाहती हूँ मा ने कहा रेश्मा ने रुआ से स्वर में कहा मदद तो मैं जरूर लूँगी मैंने तुम्हारे लिए कई काम सोच रखे हैं नहाद हो कर नाश्टा कर लो, फिर बताओंगी कहते कहते मा ने उसकी पहिये वाली कुर्सी पर बैठा दिया रेश्मा ने अपने पहिये वाली कुर्सी को धीरे धीरे धकेला और अपने दैनिक कारियों में लग गई रेश्मा जब पांच साल की थी, तब ही से उसके दोनों पैर काम नहीं करते थे उसे बहुत तेज बुखार हुआ और घुटनों से नीचे दोनों पांव एकदम बेजान हो गए बहुत हिलाज करवाया, पर रेश्मा के पांव में जान नहीं आई उसे पोलियो हो गया था, रेश्मा बहुत हिम्मत वाली लड़की थी शुरू शुरू में उसे जरूर दूसरों की सहायता लेनी पड़ी परन्तु अब ग्यारह साल की उम्र में वह अपने सारे काम स्वयम करती है वह अपने परिवार पर अपने काम के लिए निर्भर नहीं रहना चाहती परिवार के सभी सदस्य, पिता जी, छोटा भाई गोलू, दादी जी, दादा जी सभी उसे बहुत प्यार करते हैं, वह सब की आँखोगा तारा है माने रसोई घर में सारे बर्तन, डिब्बे, बोतलें नीचे उतार कर साफ कर दिये थे उन्होंने रेश्मा को आवास दी, रेशू, अगर तुमने नाष्टा कर लिया हो, तो काम में मेरा हाथ बटाओं हाँ मा, मैंने नाष्टा कर लिया, दूद का मेवे वाला दलिया बहुत अच्छा बना है मा, मैं हाथ धोकर अभी आती हूँ रेश्मा अपनी कुर्सी को धकेलते हुए रसोई घर में पहुची रेश्मा मा को बर्तन डिब्बो पर लेबल लगा लगा कर पकड़ाती गई और मा उन्हें व्यवस्तित धंग से सजाती गई रसोई घर फिर से चमचमाने लगा पिता जी दफ्तर चले गए, मा को लड्डू बनाने के लिए कुछ जरूरी सामान चाहिए था गोलू तो बहुत छोटा है, दादी जी दादा जी बहुत बुजर्ग है अब सामान लाए कौन? मा परेशान थी, रेश्मा ने कहा सामान मैं ले आओंगी बस आप मुझे सामान की लिस्ट और एक थैला दे दीजिए तुम ले आओगिया के लिए? मा ने पूछा हाँ मा, एक बार पहले भी तो लाई थी, रेश्मा की आवाज में दृड़ता थी तो ठीक है, तुम ही ले आओ, लेकिन ध्यान से जाना, सारा सामान नुकडवाली दुकान से ही मिल जाएगा थोड़ी देर बाद, रेश्मा सारा सामान लेकर लोटी उसने गोलू को आवाज दी, गोलू, ये लो, तुम्हारे लिए टाफी लाई हूँ गोलू टौफी पाकर खुशी से उचलने लगा, कुछ ही दिन बीते थे, एक दिन शाम को रेश्मा का घर दियों के जिल्मिल प्रकाश से जगमगाने लगा पूरा महला जगमगा रहा था, जहां रोश्णी ही रोश्णी थी, क्या जमीन, क्या आस्मान दादी जी ने बताया कि दिपावली अंधेरे पर उजाने की जीत का त्योहार है, बुराई पर अच्छाई और असत्या पर सत्या की सदाजीत होती है इस दिन रावन को पराजित कर राम अयुध्या लोटे थे, उसी खुशी में यह त्योहार मनाया जाता है रेश्मा और गोलू बड़े ध्यान से दादी जी की बाते सुन रहे थे, कुछ देर बाद सबने मिलकर पूजा की और प्रसाद खाया गोलू अपने दोस्तों के साथ पठाके छुडाने में मगन हो गया रेश्मा अपने दादा दादी के साथ फुल जड़ियां जला रही थी इतने में रेश्मा ने देखा कि गोलू ने जिस पठाके को बुजा हुआ समझ कर छोड़ दिया था, उसमें चिंगारिया निकलने लगी है गोलू की पीट पठाके की तरफ थी, रेश्मा चिलाई, गोलू, गोलू, बचो, तुम्हारे पीछे पठाका है पठाकों के शोर में रेश्मा की आवास दब गई, सबसे पहले रेश्मा जल्दी जल्दी कुर्सी को धकेल थी, गोलू के पास जा पहुँची उसने गोलू को जोर से धक्का दिया, और खुद आगे निकल गई, अपनी कुर्सी की गती के कारण, धड़ाम, जोर का धमाका हुआ रेश्मा की फुर्ती ने गोलू को जलने से बचा लिया, गोलू को कुछ समझ नौ आया कि उसे धक्का किस ने दिया और क्यों, धमाके की आवाज सुनकर मा पिताजी भी बाहर दोड़े चले आए, कुर्सी रेश्मा के उपर थी और रेश्मा नीचे, पिताजी ने कुर्सी सीधी की और रेश्मा को उस पर बैठा दिया, मा भय भी थी, बोली कहीं चोट तो नहीं लगी रेश्मा ने उन्हें सारी बात बताई, सब ने रेश्मा की पीठ थप थपाई, गोलू रेश्मा के पास आकर नाट की ये धंग से बोला, दिदी, आज तो आपने मेरी जान हस पड़े, रेश्मा की शारीरिक कमी उसके इरादों में कभी बाधा नहीं बनी, वह आज भी उतनी ही जिन्दा दिल और परिश्रम से अपना जीवन जी रही है, उसकी हर सुभा नई सुभा होती है, वह हर सुभा अपने काम में नए इरादे से जुट जाती है,